आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ यूरीन, तो फास्ट डिस ओडर की बात करते हैं ग्लाइकोस यूरिया तो ग्लाइकोस यूरिया मतलब ग्लुकोस का ग्लुकोस की प्रेजन्ट होना यूरीन के अंदर तो जर्नली क्या होता है जो ग्लुकोस है वो अब्सवाब हो जाता है और glucose को absorb हमारे निफ्रोन का कौन सा पार्ट करता है PCT तो glucose absorb हो जाता है proximal convalidated tubule के अंदर बट बट चो कुछ conditions है various conditions वो affect कर सकते हैं urine की characteristics को journaling जो glucose है वो urine के अंदर present नहीं होता लेकिन अगर जो glucose है वो urine के अंदर present होता है presence of glucose in urine तो उस condition को क्या कहेंगे हम glycose urea और ketone body present हो in urine तो उसको ketone urea कहेंगे और glycose urea और ketone urea ये किसके indicative है diabetes mellitus की diabetes mellitus जो disorder है उसको indicate करेंगे तो glycose urea presence of glucose in urine fourth उसके बाद second disorder दिया गया है renal calculate तो इसके बाद करेंगे यहां पर क्या होगा stone या फिर हम बोज सकते हैं insoluble mass of insoluble mass of crystallized salts जैसे कि यहां पर crystallized salts का example है oxalates है वो form हो जाएंगे kidney के अंदर तो इस condition को हम क्या कहेंगे renal calculate तो यहां पर मैच देखते हैं number second renal calculate और उसके साथ second column में third point दिया गया है mass of crystallized salt within the kidney तो इसके लिए correct match क्या होगा हमारा third अब next जो दिया गे glomerular neptritis तो यहां पर जो हमारा glomerular है उसके अंदर inflammation हो जाएगी glomerular क्या है तो नेफ्रोंस जो के functional unit है kidney की उसके दो पार्ट होते है glomerularis और second part होता है और renal tubule तो ग्लो मेरलस के अंदर inflammation होना क्या कहलाएगा glomerular neptritis तो यहां पर क्या होगा इसका correct answer inflammation in glomerular second option then उसके बाद gout disease दी गई है तो यह क्या है a form of arthritis जिसके अंदर जो uric acid है वो joints के अंदर accumulate होना start हो जाएगा symptom क्या होंगे हमारे जो joints है वहां पर pain होगा redness या फिर जो joints है वहां पर swelling हो जाएगी to accumulation of uric acid in joints first option तो अब match देखते हैं a के लिए होगा हमारा fourth तो यह गलत हो जाएंगे fourth, b के लिए third, c के लिए second और d के लिए first तो correct option क्या होगा हमारा third option Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर होसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजिए अपने doubts 84444 पर